आज जो केस हम पेश कर रहे हैं ये दरसल केस ही नहीं था ना कोई शिकायद दर्ज हुई थी ना जुर्म का कोई सुराग था सिर्फ एक खबर हाथ लगी थी ये कैसी खबर यह हम तक काफी अजीब और गरीब रास्ते से आई थी ये जीतू एक कौटर पिलाना भाई किब चंद्रू आपी बड़े तेरा ये पिलाना बिलकान जूस दो दिन से गला सुकरा है भाई ये हट चंद्रू दूबर आहां दगा ना बहुत बूरा पिड़ेगा तू समझा चलिकल ये खबर आए मेरे पास कड़क खबर दूँगा तोड़ा पानी कुछ नहीं नीट दूँगा सालेश खबरी को खबर देगा वो भी तू हाँ अगर सुनेगा खंबा पिलाएगा तुझे खबरीयों का वो मिलेगा वो वो क्या हां भारत रत्तर मिलेगा तरे को मेरे को बस एक एक हफ्ते की प्ला देना अब उसी मैसे एक कोड़र प्ला देना भाई गला सुकरा जितू अज तारीक क्या है भाई पंदरा जून दो हजार सत्रा गुरुआर आगे बोल दो हजार पंदरा में दिवाली कौन से तारीक कुपड़ी थी याद है अब जो तुझे पड़ेगी न सारी जिंदिगी याद रखे है हर तरफ भटा के चला है थे खुल जो तो पंदरा दीवाली कटाइम था और क्या होगा दीवाली में की अर्मापुरम टेषन मालमत रखो वे आगे बोलबichen अबर्मापुरम टेषन से थोड़ा आगे नहीं पिछे नेश्याद आगे याद आया, याद आया, तेशन से थोड़ा आगे, भाटक से पहले, मैं फूरा खंबा डाउन था, बोरी बिच्छाई और लेड गया खंद में फ्वास और ढाद कर दो एघ मैं जया आगे जी दोड़ा खंदरोज़ इंदर डाई evidently होड़ा कर दो भाद कर दो तो कर दो ब्रवाइब नहाँ कौन था वो आदमी जिसको पट्री पर लिटा है? मुझे नहीं पता और वो चार लोग कौन थे? मुझे क्या पता? तस अले तुझे पता क्या है बहीं चंदरू? दूसरे दिन मैं टेशन पर भीख मंग रहा था तुम्हाने उस आदमी को जो पत्री प लिठा के गए थे ना उसको फिर देखा सुबाँ वे सॉलिच चंदरूप मरा हुआ था वो अम्मा, अम्मा, भू के को खाना खे? अम्मा, दो दिन से कुछ नहीं खाए, अम्मा कई दिनों तक उस लास की फोटो प्लेट फारम के बोरट पे चिपकी रहे हैं, फिर निकाल देगें तो ये है कपर सुट एक तो देड़ साल बास ही कपर दे रहा है वर्ज कैसे पता चलेगा, तो सच बोला है जूट बोला है तो तेरे बाप लोग, पुलिस वाले पता करेंगे ना तो तो उन्हें बस ख़बर दे, तगड़ा इनाम मिलेगा इन का कलर दिये जा रहा हूँ, मतब पर्फिक्ट मडर अरुनापुरम रेलबे स्टेशन के पास? जी हाँ, मैंने पता लगा है, ये चंदुर भिखारी जो स्ट्रैक की बात कर रहा है वो अरुनापुरम और हिमगुडी, इनके बीच में ही पढ़ता है 2015 में दिवाली की टाइम, अरुनापुरम जी एर्पी से वेरिफाई कर लो जे सर, सर हो सकता है बॉडी अभी तर्कलेम भी हो गई हो उस भिखारी का कहना है कि उसने ट्रैक पर लटाते हुए चाह लोगों को देखा तो मुर्डर रूल आउट नहीं कर सकते अब देखो, एक शराबी की बातों का कितना भरोसा कर सकते हैं वो भी है सर, कहानी पूरी तरह से मनगरंद भी हो सकती है या फिर परफेक्ट काईं की कहानी हो सकती है क्या बता अब ये भी हो सकता है कि ऐसा कुछ भी न हो क्यंदरू ने कहा था कि मरने वाला आदमी था, राइट? ये सर तो फिलहाल औरत को रूल आट करते हैं, इश्वर के लगता है ये सर लगता है इस आदम को जान बूज कर इस तरह से ट्रेक पर रिटाए गया ताकि इसके चहरे को पूरी तरह से बिगाड़ दिया जाए अडेंटिटी पूरी तरह से मिटा दी गई दिवाली का टाइम था, पक्का तू टाइट होगा, ट्रेक पर अंदेरा भी होगा, फिर भी तू पहचान किया कहीं ऐसा तो नहीं दारू अरू के चक्कर में इस जी तू को गरीदर है तो नहीं साहब, बाकली कसम, चार लोग थे साहब और आकर इस आजमी को पत्री पिलिटा गए, मैंने आखों से देखा था सर, अरुनापुर्ण जी आरपी ने एक नॉवेंबर 2015 से, 15 नॉवेंबर 2015 तक ही सभी मिसिंग कंप्लेंट चानी, लेकिन कोई मिसिंग कंप्लेंट नहीं मिली होना है, फिर रेल्वे ने खुद ही इस लाश का क्रिया करम कर दिया, और बाद में कोई खोच्टा पूच्टा जी नहीं है, जी नहीं सर, हमारे पास एक प्यक्कड विखारी आई विटनेस है, और किस्सा भी देट साल पुराना है, हिश्वर, क्या ये केस हमें हाथ में लेना चाहिए, नॉवंबर 2015 से, जनवरी 2016 तक, सिर्फ अरुनापुरा मी नहीं बल्कि, करनाटक के हर पुलिस बेटेल भेजे गए, कहीं पे भी किसी कंप्लेंट के साथ में है, ये मैश नहीं हुए, जनवरी में केस क्लोस कर दिया गया, तो अब, कहां से स्टार्ट करोगा मैश, कुमारे पास सिर्फ एक शराभी का बयान है, कोई मिसिंग कंप्लेंट भी नहीं है, तर शाद मिसिंग क लेकिन एक मौका है, ये परूब करने का, कि कभी कोई परफेक्ट क्राइम होई नहीं सकता, सर्ट डेट बोड़ी के फोटोग्राफ को फिरसर सर्कुलेट करने का कोई साइंस बनता नहीं है, सब भी पुलिस थाने में जा चुकी है, सब के फाइल बहूंगी, ये केस तक्री सब्सक्राइब करने का लगते हैं, और कहीं नहीं तो इसका घर होगा, जहां ये पिछले डेट साल से लाटा ही नहीं है, ये अरुनापुरम और ये हमगोडी, और ये है इन दोनों इलाकों के बीच में से गुजरता हुआ वो रुलिवे ट्रैक जहां पर आदमी को लटाया है, अब एक्टिम या तो हमगोडी का हो सकता है, या अरुनापुरम का, और उन चारों कातिलों में से कोई एक, या तो इस हीरे का हो सकता है, या इस हीरे का, या ये भी हो सकता है, ये सब के सब, या तो हमगोडी से कनेक्टेड हो, या अरुनापुरम से हो, तर ये अरुना अब हमें एक अन्जान आदमी के पहचान ढूंड निकान ले हैं, तक्रीबन दस लाख लोगों के बीच में से, विक्टिम के चेहरा में नहीं पाता, विक्टिम मारा गया, पर जो भी हो, ढूंडना तो है। अब दस नूंबर 2015 के शुगए, उसका सर कुचला हो अमला था अरुनापुरम से हमगोडी के बीच, रेलवे टक पर, उमार 26 से 29 साल के बीच होगी, और गरीब घर से था। अब तुम लोग ये पता करों कि पिछले देड़ साल के अंदर घर वापस कौन नहीं दो। उस मारे गए आदमी की अडेंट्टी की तलास चारी था, जो अपने घर नहीं लोटा था। पर साथ साथ हम दूसरे केसेस में भी बीजी थी और तभी एक देन वो खबर आई जिसकी उम्मीद काफी कमती। तू हिमांगी से पूछ ले, वो यहां से तीसरी गली में रहती है। अच्छा, इस हिमांगी घर में कोई ऐसा है जो कि पिछले डेड़ साल से घर वापस नहीं लोटा है। हाँ, विजे, विजे कोटियान, उसका पती। जहां तक मुझे याद है, पिछले के पिछले दिवाली से वो दिखाई नहीं। और हिमांगी घरों में काम करती है। इस वक शायद वो घर पे होगी। कौन? आप हिमांगी कोटियान? हाँ, मैं ही हूँ? आपकी पती विजे कोटियान, दोजार पंदा की दीपावली के टाइम से घर नहीं लोटे है। हाँ, हाँ, किदर है वो? आप कौन विजे ने भेजा है? जी नहीं, मैं पुलीस के तरफ से हूँ। पुलीस? विजे जेल में है क्या? जी नहीं, मेरे पास एक फोटो है, पर उसका चहरा नहीं है। चहरा? चहरा नहीं है मतलब? अप्पा, विजे का कुछ पत्ता चलाएं। नहीं है मांगी बिटा, पारवती और मैं विजे को धूड़ के थक गए। क्या विजे नहीं कुछ बताया था यह मांगी? कहीं बार जाने वाला था? नहीं अम्मा, तीन दिन परे रोज की तरह पीकर आया था, उसकी बाद बोला कुछ जरूरी काम है, तो मैं भी मांसी को सुला कर सो गई। मैं उसकी कंश्टक्शन साइड पर गया था, सबसे मिला हुआ। सुपरभाईजार, कामगार, सब यहीं बोल रहे थे, नहोतारिक के बाद इधर आया है ही नहीं। साब पूरे एक हपते के बाद तक्दीर चमकी है, वो फोटो वालाद भी मिल गया है। क्या? मिल गया? सर, वीजय कोटिया नाम था उसका, यहीं मागी हली के रहने वाला था। उसकी पत्नी हिमांगी अपनी बेटी मांसी को छोड़ने अपने साससुसूर के घर गई है। मैं उसे अपने साथ मेले कर आ रहा हूँ। सर, कुछ और अजीब गरीब सी चीज़े पता चरी है। मैं आप आकर वही पर बताता हूँ आपको। हाँ, हाँ साप। मुझे अच्छी तरह से आद है। विजय ने उस रात को यही कपड़े पहने थे। 9 नवंबर को विजय कहां जा रहा हूँ। पी कर रहा हूँ। और कितना पी ओगे। और जा कहां रहा हूँ। मैं किसे का खून करने जा रहा हूँ। ठीक है। और तूने जादा टेंटे की नहीं मांगी। तेरको भी काट दोगा मैं। समझी। विजे पीकर मारता था पिना पी भी मारता था बहुत गुस्सा वाला था साहब उस रात को भी गुस्से में निकला था घर से यह जो विजे ने घर से जाते वक्त किसी को जान से मानने की बात कही थी ये योही नशे में कही थी या सच में उसकी किसी से कोई दुश्वनी थी पता नहीं कभी-कभी तो वो मुझे भी मारने की धमकी देता था हमारे एक सोर्स ने चार लोगों को देखा था तुमारे पती विजा को पट्री पर लेटाते वए क्या तुम बता सकती हो कि वो लोग कौन हो सकते हैं मुझे नहीं मालूम हमांगी तुम क्या रही थी कि तुमने तुमारे सास और ससूर सबने विजा को काफी ढूंडा तो फिर पुलिस कंप्लेंड क्यों नहीं कराई आदत थी उसकी छगड़ा करके जाएगा फिर दो चार दिन तक वापस नहीं आएगा माबाप की घर पे ही रुक जाएगा और उसके बाद चुप चाब कुछ दिन में घर लोटाएगा हमें लगा इस बार भी पर इस बार देट साल गजर गया चीतू, तु कुछ बताने वाला था ना जी साब, इनके घर से पहले भी एक आदमी घायब हुगा था और कॉन घायब हुगा था हमांगी मैं उनसे कभी मिली नहीं उनसे? किन से? मेरा जेट विजे का बड़ा भाई, निलेश अन्ना इनिलेश को टिन कब से घायब है? मेरी शादी के पहले से साब कब हुई थी तुम्हारी शादी? 2011 में, लिकिन निलेश अन्ना तो 2010 से गायब थे विजे नहीं बताय था उनके बारे में साब इस विजे के माब आप सरूर कुछ बता सकते हैं निलेश के बारे में इमांगी विजे के बास मोबैल तो रह होगा ना नंबर याद है तुम्हें उसका? नंबर तो याद है पर नंबर सेवा में नहीं है ऐसा बोलता है कोई बात नहीं है, इस पर लिख दो ये विजे कहां काम करता था इमांगी? मजदूर था, वो बिल्डिंग बनती है ना? वहीं काम करता था जिस बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करता था विजे, वहाँ उसके कोई दोस्तों होंगे ही? विजे के दो दोस्तों को मैं अच्छी तरह से जानती हूँ, एक ओमकार प्रसाद और रतन राओ, वो भी विजे के साथ मजदूरी करते थे नमबर, यह ओमकार प्रसाद और रतन राओ, यह दोनों कहा मिलेंगे ओमकार तो हमारे महले में ही रहता है साथ, जब विजे कोया था तो उसने ही हमारी मदद की थी हरी हरन कोटियान, जी, मैं हूँ, आपकी बहु हमांगी, उसने आपको आपके बेटे विजे के बारे में बताया, जी, बताया, आपकी बहु हमांगी ने हमें आपके बड़े बेटे निलेश के बारे में भी बताया, पहले निलेश चला गया, फिर विजे, अब विजे के ब लता दीदी, ये ओमकार किधर है? पता नहीं मांगी, सुबह सही ताला लगा है, मैं साइट पर भी होकर आई, पर वहां बोले काम पर नहीं आया है, गाव वाओ गया होगा, सुब्रे अनने से बात करके देखो, ये सुब्रे अनना कौन है? हम सब का मकान मालिक, ये निलेश द जब वो बन रहा था, तब वहां इटे लगना का काम कर रहा था, और आप लोगों ने निलेश के गायब होने की भी कंप्लेन नी कराई, क्यों? तब विजय इतना पिता नहीं था, वो डून रहा था, अपने बड़े भै निलेश को, जो कि विजय को मिला नी, और उसके जी, साथ साल हो गए तो, कुछ अच्छे से याद गई, आये से, सर, लगता है घर बंद करके चला गया, ओमकर, पुन ट्राय करहों लेकिन स्विचव पा रहा है, ओमकर ऐसे किसे निकल सकते है, हमें तो बताया नहीं कुछ, इमांगी, ये ओमकर अच्छा दोस्ता विजय का हाँ, जब विजय गायब हुआ था तो सबसे पहले में यहीं आया थी, ओमकर से पूछने, ओमकर, ओमकर, क्या हुआ है मांगी, विजय रात बर घर नहीं आया, रहदार वारू पीकर कहीं पढ़ गया होगा, एक कामकर, तू रतन से पूछ ले, मिला मुझे रतन रास्ते में हैं, उसे भी कुछ पता नहीं है, अरे रतन, विजय को देखा क्या कहीं पे तुमने, नहीं तो, क्यो, क्या हुआ, बात क्या है मांगी, रात बर घर नहीं आया है विजय, मुझे लगा, तुमने कहीं देखा होगा, नहीं, मुझे तो नहीं पता, और विजय होकर कहा पर कुछ इधर देखता हूँ है मांगी क्या तो माच कर नुदो कर से मिली था क्या उसे पता है कि विजय का मुर्डर हूँ सकता है हम लोग तेहिकाओ आ नहीं साब मेरी तो महीनों से बात तक नहीं हुँ यों कर से इरतन कहा रहता है। मालूं नहीं सुबराय जी आप जानते है रहतन को हाँ हाँ अच्छी तरह रहतन भी यही रहता था अमकार के साथ रहता था मतलब अपका रहता है वगा अब पता नहीं साब दो हजार पंदरा के आखिर तक गौनों यही रहते थे एक्रिमेंट दिखाए एक्रिमेंट पर रतनराव का नाम फोटो एडरस भी नहीं है क्योंकि साब वो बाद में आता रहने अमकार मुझ से बोला कि वो उसका बहुत अच्छा दोस्त है इसके लिए मैंने उसको रहने को दिया और वो आदा किराय भी देता था इसके लिए मैंने फिर कागज पत्री वगरा कुछ बनाया नहीं ओमकार अपना फोन बंद करके बैठा है जरूर भागा होगा हमारे आने की भनक लगने पार एमांगे मैं साब साब बता हूँ तुमने तो कुछ नहीं बोले है ना उसे हमारे बारे में नहीं साब तो फिर लफडा क्या है तुम्हारा पती गायव है पूरे डेज़ साल हो चोके है और तुमने शिगाइद भी नहीं कि और डेज़ साल से मैं इंतिजार कर रहे हूं साब उसका कि आज आएगा, कल आएगा, मेरी बेटी को इसका बाप मिल जाएगा जबकि जानवर की तरह पेश आता था विजे मुझ से और अब लफड़ा पूछ रहे हैं लफड़ा तो हो गया साथ अब मेरा पती कभी वापस नहीं आएगा अब मेरी बेटी को इसका आप कभी महीं मिले यह केस अजीब और गरीब तरिके से शुरू होता और आब और भी अजीब होता जा रहा यह विजे कोटियान दो हज़ार पंद्रा में मिसिंग होता मरा जाता है और डेट साल तक इसकी कोई भी मिसिंग कंप्लेंट फाइल नहीं करवाई जाती असर यह विजे कोटियान का बड़ा भाई निलेश कोटियान यह 2010 से गायब है 7 साल हो चुके है पर इसकी भी मिसिंग कंप्लेंट दरज नहीं की गई है और यह ओमकर प्रसाथ विजे कोटियान का दोस्त यह सुबे सी गायब हो गया सर इसका मोबाईल भी स्विच ओफ है और इस ओमकर के साथ रहने वाले विजे का दूसरा दोस्त रतन राओ वो पिछले एक साल से गायब है उसका थो कोई फोडो भी ने हमारे पास सर सर इस विजे की पतनी हिमांगी इस पे डाउट जा रहा है स्ट्रॉंग डाउट आई मिन एक पती की मार से परिशान औरत जिसका पती अचानक गायब हो जाता है एक तरस उस चुटका रहा ही मिल गया पर सर जैसी हमांगी को पता चला कि हम पता कर रहे हैं विजे के बारे में सर चौक गई सर मुझे ऐसा लगता है कि हमांगी नहीं ओमकार को टिप आफ किया होगा उसके ओमकार गायब हो गया सर आई थिंक विजे के केस में ये ओमकार और हमांगी दोनों इन्वाल्वड है कि हिमांगी पर तुम्हारा शक इस बुनियात पर है क्योंकि डेट साल तक ना तो उसने अपने पती वीजे को ढूंडा और ना ही उसे ढूंडने में पुलिस की कुई मदद ली विजे कोटिन के मिसिंग होने में हम उसकी पतनी हिमांगी पर शक कर सकने जैकन फिर निलेश के गायब होने में सरे विजे हिमांगी की शादी 2011 में थी पर ये निलेश तो 2010 से ही गायब है सर चंदरु विकारिका कहना है कि वो चार लोग थे जिन्होंने विजय को ट्रेक पर लिटा है था सर अभी तक हमें विजय के सिर्फ दो दोस्तों के बारे में पता चला है एक तो यह ओमकार प्रसाथ और दूसरा है रतन राव जिसका अभी तक हमेरे पास फोड़ो नहीं है और सर इन चार लोगों में एक इस ओमकार के होने के पूरे चांसे थे जैसी से पता चला कि हमें पता चल चुका है तुरंट फरार हो गया इस विजे कोटिन के फूड निकार्ट सुन निकलोओं होसकता है उसमें रतन राव का नम नबना जराजया और सर में विजे कोटियान के बड़े भाई निलेश कोटियान के केस को खंगालती है हाईवे के पैस मेनाक्शी होटल के कंस्रक्शन पे ये काम कर रहा था जो बिल्डिंग तो कपकी पूरी हो चुकिये साथ सर, I think 2010 के contractor list में इस निलेश का नाम जरूर होना चाहिए और मुझे लगता है कि हमें 2010 के कितनी भी railway track पर accident cases है सब खंगालने चाहिए हो सकता है 2015 में जो विजे के साथ हुआ वही 2010 में निलेश के साथ भी हो इस अजीबो गरीब केस में उच भी मुमकिन एक केस बड़ा बनता जा रहा हो सकता है बिखारी चंद्रू की छोटी सी टीब किसी बड़े कान का पिटा रखो दे जी मुकेशर सल 2010 2010 में जितने भी train accident cases है आपके jurisdiction में मुझे सबी की फाइल चाहिए उसके थोड़ा वक्त देना पड़े गंजली सासाल पुराने रिकॉर्ड्स है ठीक है मुकेशर जी तो इस ओमकार परसाद को ढूणने का है यह पक्का को जानता है इसलिए हमें सूंगते किसी बिल में जाकर चुप गया और इस हिमांगी पर भी नदा रखवा हमें शाक है कि इसकी भी इंवाल्मेंट हो सकती सर आप चिंता मत करें एक केस मेरे लिए बहुत खास है उल्टा जो चल रहा है सब ऐसा पहली बार हो रहा होगा ना कि मेरी दी हुई खबर की पेट से केस जनम ले रहा है दो नमर मैसेज कर रहा हूं यह दोनों नमर स्विच्ट ओफ हैं पर दोनों के रिकॉर्स चाहिए कंज्यूमर फॉर्म से लेकर सपोर्डिंग डॉकुमेंट्स ता कुरिफाइव हाँ हाँ दो हजार पंडरा के ही करें लिए कारीकर यह दो दिन से कांपर नहीं है रामडे गंळा यह उमकार नंबाडर केस में शामईल हो सकते हैं दो हजार पंडरा केस तू पादमागर से मेली वह कई सालों से इहां अलग-अलग construction site पे काम कर रहा है शायद वो जानता होगा कि यह उंकार कहा हो सकते हैं और वो पक्कार अतन को भी जानता हो यह पदमागर कहा मिलेगा वो तो यहीं उपर दूसरे माले पे काम कर रहा है होटल के ओनर से ही मालूम होगा कि होटल कौन सी construction company ने बनाया था और वहां से आपको labor supplier का contact मिलेगा वैसे 7 साल पहले की बात कर रही हैं आप 2010 की जी पराग जी 2010 उस वक साइट पर काम कर रहे हैं निलेश कोटियान को ढून रहा है हम तो 7 साल पीछे तो जाना ही पड़ेगा आप एक बार अपने होटल के उनर से बात कीजिए ना पीज मुझे दो दिन का टाइम दीजे मैड़ फ्ली शाम तक कर दीजिए वैसे हम निलेश कोटियान के छोटे भाई विजय कोटियान के केस में डेर साल लेट है और निलेश कोटियान के केस में तो साथ साल लेट है पदमाकर हाँ मैं ही हो पदमाकर तुम ओमकार परसाद और रतमरा को जानते हो हाँ दोनों को जानता हूँ हमारी तरह मजदूर है क्यों क्या हुआ उमकार परसाद गया और रतनराओ को कुछ पता नहीं बता सकते हो काम मिलेंगा अरे कार्तिक यह उमकार के बार में पूछ रहे हैं अरे भाई वो तो दो दिनों से काम पर ही नहीं आया है मालूम है माजरा क्या है और तुम को नो मैं पुलिस का मजदूर अच्छा सुनों लगभग देढ़ साल पहले यहां से एक मजदूर गयब होता विजय कोटियां जानते उससे दीपवली के टाइम पे विजय को ना जा मता हूं मैं उसका बड़ा भाई निलेश वो भी कई साल पहले गायब हुआ था मालूम है मुझे निलेश भी पहले हमारे साथ ही काम करता था देख भाई जी तो तुना अपने माइबाब पुलिस वाले को बोल दे कि अगर यह ओंकर प्रसाथ कुछ करके भाग भाग गया हो जरूर मध्यप्रदेश गया होगा मध्यप्रदेश तो काफी बड़ा है देखो और कुछ मुझे पता निए जहां तक मुझे याद है पहले उसका वहां से अब डाउन होता था ठीक है और यह रतन रतन रहो यह रतन तो काफे टाइम से दिखा नहीं है बहुत टाइम हो गय मैं मैंने सुना है कि यह विजय का मर्डर वर्डर हो गया है सच है क्या हाँ सच है और एक बात यह विजय कोटियान की पत्नी हिमांगी है ना पुलिस को उस पर शक है कि यह विजय की मर्डर में उसका हाथ हो सकते हैं ऐसा यह माजरा क्या है एक गवाह है जिसने 2015 को स्रीपर लिटाते हुए उसमें विजय के दो दोस्तों को हमने पहचान लिया है एक उमकार प्रसाद और दूसरा रतन राव यह बांकी दो कौन है तुम लोग बता सकते हूं हम क्या बता है हमें तो वैसे यह सुनके डर लग रहा है कि अपने विजय का मर्डर वर डर हो गया है और भाई जी तू तू यह जो हिमांगी उससे दूरी रहना बड़ी चालाक औरत है वो चालाक से तीरक है मतलब करतिक देश जब से विजय गायब हुआ है ना तब से महलने से लेकर साइड तक सब लोग यही कह रहे हैं कि हमांगी जो थी वो विजय से चुटका रहा चाहती थी और बस इसलिए उससे अपने पती को राशे से साथर दिया सार यह कोर फाइल 2010 के एक्सिडेट के सी नौनमबर 2015 की शाम को विजय कोटिन के फोन पर आखरी कॉल इस रतन राओ का है और उसके बाद सी रतन का फोन स्वेच आफ हुआ था वैसे इन दोनों दोस्तों के बीच काफी बाच्चीत होती थी सार ओमकार के साथ भी विजय कोटिन के कातल के केस में अभी ओमकार और रतन दोनों हमारे प्राइमरी लिंक्स इसमें कोई शक नहीं ओमकार अंडरग्राउंड है सर हिमांगी रडार पर है अब बस इस रतन का पता चल जाए तो शायद इस केस में हम नेक्स लेवल पर पहुंच सकते हैं और विज साथ साल पहले मजदूर करता था लगा रे जी तू छोड़ना मत जो सवाल ओमकार प्रसाद से करना है वही सवाल हमें इस रतन राव से भी करना है सर वैसे मैंने मद्ध प्रुदेश में अपनी चार आत्मी को काम पर लगा दिया है जो अलग लग जवाँ पर इस वामकार प्रसाद को डून रहे हैं और गुंदूर साइड में एक टीम आउन कर दी है इस रतन राव के लिए 2010 में कुल में लाकर कितने एक्सिडेंटल डेथ केसिस हैं कुछ 68 फाइल्स हैं मेडम सबके सब रेल्वे की पट्री पर हुए एक्सिडेंट केसिस हैं इन में से जारा तो शराबी और गर्दू ले थे जो नशे की हालत में ट्रेक पर गिर गया है कुछ suicide केसिस भी है में ला हर साल हजारों की तादाद में लोग रेल्वे ट्रेक्स पर मारे जाते इन में से जारतर केसिस अननैचरल एक्सिडेंटल टेस्स की फाइल्स में प्लासिफाई होते कई लाशें लावारिस बनकर पड़ी रहती हैं जिनका रेल्वे द्वारा क्रियकरम कर दिया जाता है कभी कबा जैसे कि इस केस में मर्डर को एक्सिडेंट का रंग देकर उस संगीन जूर्म को एक्सिडेंट फाइल्स में च्पा दिया जाता है गुजरते वक्त के साथ साथ ये साफ होता गया के विजे कोटियन का केस क्लियर कट मर्डर केस था और 2010 की फाइलों में से भी हमें विजे कोटियन के केस से काफी मिलता जुलता केस मिलने वाला था और उसमें भी शायद मुर्डर को एक्सिडेंट का लिवास पहना दिया गया था और ये केस था विजे के बड़े भाई निलेश कोटियान का सर 2010 के 68 केसे में से ये केस ऐसा है जिस पर डाउट जा रहा है ये सितंबर 2010 का है और सर इस केस में भी बॉड़ी जियों कीते हो हैं सिर्फ सर ट्रेन की नीचा आके को चल गया है बिलकुल विजे कोटियान के केस की तरह है और सर ये 2010 वाला केस भी अरूनापुराम और हिमगोडी के बीच वाले ट्रेक पर हुआ था कि विजे की बॉड़ी भी इसी ट्रेक पर मिली थी अब शायद हम एक नहीं दो दो मर्डर केसिस का सामना कर रहे है नेलेश कोटियान और विजे कोटियान इन दोनों भाईयों के पांस साल की गया हूँ सकता है दोनों का कातिल सेम हो असर मोडर सपरेंडी तो सेम है ही ये मोडर सपरेंडी ये इस तरह लोगों को मौत के घाट उताने का तरीका शायद उन चार हत्यारों ने कुछ और लोगों पे भी इपनाया होगा तर बें नेलेश और विजे के पैरेंट्स को नेलेश की फोड़ो दिखाता हूँ अलांकि ऐसी हालत में उनके लिए पैचान पाना थोड़ा मुश्किल होगा फिर भी ट्राइ करता हूँ शायद नेलेश के कपड़ों से पैचान जाए दिमाग पर जरा सा जोड़ देकर याद करनी के कोशिश कीजिए कि आपका बेटा नेलेश सितंबर के महीने में गाइब हुआ था 2010 में वो जब आखरी बार गड़ से बाहर निकला था तो क्या वो इसी रंग के कपड़े पहन कर निकला था कि हरी जी परवथी जी किया ऐसा कोई भी है जो हमें निलेश के बारे में और जानकरी दे सकता है जो उसके करीब था उसके सबसे करीब तो हम ही थे प्रवं बुठ्धे हो गए साथ साल पुराना सब कुछ धंडला सा हो गया है निलिश को भी ऐसा ही मार डाला गया था कौन थे वो लोग आरवती जी हमें पक्का तो नहीं मालू लेकिन जिस तरह से वेजय का कतल कर दिया गया था रेल बेट ट्रेक पर सुला गया ठीक उसी तरह से इस आद्मी का भी कतल कर दिया गया था अब हमें यह लग रहा है कि सितंबर 2010 की यह लाश आपके बड़े-बेटे निलिश की थी अच्छा क्या आप लोगों की कुछ परानी खांदानी दुश्मनी है जिसके चलते आपके दोनों जवान बेटों को गाइब करके मार डाला गया हम गरीबों का कैसा खांदानी कैसे दुश्मनी हम खाली पे टूकते हैं अपना खून चलाते हैं मेहनत करते हैं तभी जाते चार चावल पेट में गिरता है हमारे आवकात ही क्या किसे से लड़ने क किया जगड़ने की सौरी मैडम थोड़ा टाइम लगया हमारे होटल की कंस्रक्शन कंपनी तक पोचने में लेकिन लेबर सुपरवाइजर से कॉंटेक्ट हो गया है थांक्यू पराग जी प्लीज इस सुपरवाइजर का नंबर फॉवर्ड करती जी मैडम मैं अभी फॉवर फॉड़े कोटियान दो निलेश निलेश कोटियान वह अगयली वाला नहीं यह देखे तो नहीं बता सकता कि यह कोटियाल है मिल्लब वैसे भी साथ साल हो गए सेकड़ो मजदूर आए गए और इसमें इसका चहरा भी तो गिरिश इसे मुडर केस हे जिस तरह निलेश के चो तो हम जानना चाहते हैं, Girish, और सिर्फ इतना ही नहीं, हमें डाउट है, जिस तरह से इन दो भाईयों को मार दिया गया रेलवे ट्रैक पे लिटाकर, उसी तरह से उन लोगों ने और भी कई लोगों को मारा हो सकता है, अच्छा, Girish, एक बात बताओ, ये जो मेनाक्षी होटल सब्सक्राइब करता था, क्या वहां पे इसका कुई ऐसा जगड़ा हुआ था, जिसमें उसका छोटा भाई विजय भी शामिल हो, नहीं मैड़ा मैसे तो कोई बात नहीं थी, ये निलेश एदम सीधा सदा गायाद मी था मैड़ा, हाँ, जब ये गायब हो गया, तो उसके ब दो देन हो गया है, आपको बता के गया तो चुट्टी क्यों ले रहा है, मेरे को बोला होता, तो सुबह तुमने जब पूछा तभी बता देता ना, पाच्वी बार पूछने से कालाज जवाब दिल्दा मैं, गिरिश ये कविता भी का मिलेगी, जब वो आखरी बार पूछ काम पे आ ही नहीं रहा है, मेरे तो गायब ही हो गया है, तुम्हारे ही साइट से दो लोग ऐसे अचानक गायब हो गया जिसमें से अग और थी, तुम्हारे ही साइट से दो लोग ऐसे अचानक गायब हो गया जिसमें से एक और थी, तुम्हारे ही साइट से तुम्हारे ही सा कोई फोटो वोटो नंबर है तुम्हारे पास उसका अभी फोटो वोटो काहा मैडम सर कहीं विजो निलेश की तरह कि कविता भी मारी तो नहीं गई यह चंद्रो विखारी हमारी जोली में कई डाल गया किसी कतल की टिप यह कतलों का पिटारा सर यह को रिले रेस जैसा होता जा रहा है एक मिसिंग कंप्लेंट दूसरे की तरफ इशारा कर रही है और एक मर्डर केस दूसरे मर्डर को दस्तक दे रहा है सर आइ थेंक हमें इस कवीता को चित्रा पूरी बस्ते में ढूनना चाहिए शायद वो हमें निलेश की केस के बारे में कोई लीड दे पाए और निलेश का केस शायद विजय के हत्यारों तक हमें पहुंचा दे रतन राव रोम का परसाद यह कहां दौड़ने सोकत सर्च जारी है सर कब्रियों का महा गड़ मंदन काम पर लगा हुआ है अपरेशन कवीता लका इन ध्याम दे इस रेले रेस में वो बैठन वो कड़ी हमारे हाथ में आनी चाहिए जो हमें इन केसिस की तह तक लेकर जाए ऐसा नहों कि हर खिलाडी अलग अलग दाड़ रहा है कोई ट्रैक में कोई स्टेडियम में बस से एक ऐसी कड़ी मिल जाए जो इन सारे केसिस को आपस में जोड़ दे मर्डर और मिसिंग केसिस को पता ने इस रेल्वे ट्रैक पर और कितनी राशे बिछाई गई होंगे कविता को जानती है किसी कविता को जानती है कंस्ट्रेक्शन साइट पर काम करती है कविता महरास्ट्री ने हाँ कविता पर द्यक्षव कौ चाह हां अच्छी तरह से जानती हूं कविता को पुरा नाम क्या इस कविता का शादी के पहले था कविता मोरे और श्यादी के बाद हो गया कविता अच्हे तो इसका पतिगी है कहा रहता है वो आपको मालूम नहीं अरे दो हाज़ार नौ में उसका पति आच्छा नग गायब हो गया गायव हो गया का यहीं चित्रापुरी से हाँ अरे एक नंबर का बेवडा था एक दिन गया बार में दारूपी ने और अचानक से गायव हो गया पूरा नाम क्या था इसके पती का दैनन दैनन भालगी कुछ एक साल बात कविता भी यहांसे चली गैशाएं अरे उसका पती दैनन गायव होने के बात कुछ एक साल बात कविता भी यहांसे चली घुछ कोई तो हो गयाया साबस्ती में, जिसके साँ उसने वास्ता रखा हाहा, काविता के खास दोस्त थी, नफीसा नफीसा, वो है यह वो भी गायेव? नहीं मेडम, अभी तो थो है नहीं तुख है, मितलब यहा चित्रपुरी में नहीं यही बाजु में मागी हरली है न वह बस्ती में रहती यह पिछले हप्ते में गई थी न बजार में वहां दिखीती मेरं आपके पास नंबर है उसका नंबर नहीं आज के बाद आप रोज मागी हरली जाएंगे और वहांplace जाने के बाद आप नफीसा का इंतिज़ार करेंगे जैसे ही आपको नफीसा दिखती है, आप तुरंथ उससे हमारा कॉन्टार्क कराएगी। ठीक है मेडम। अबे साले जीतु, एक टिप्किया लेया है चंदरु बिकारी की हमें पूरे क्राइम नाज की छुट्टिया कैंसल गरनी पड़ी। लेकिन एक भी सूरा का हाथ नहीं लगा हाथ मेंता सर्क या रतन राओ हमारे हाथ में था लेकिन फुरोंग गया है मतलब कहां से फुरो गया दो मैंने पहले सी ये आर्के मार्क पुलिस थाने में बनता है ये रतन राओ परसो जमानत हुई है और निकल गया यहां से चार्ज क्या लगा था इस रतन पर फुल मढर का मतलब ये हिस्ट्री शीटर है ये साला जेल में बिटा था और हम लोग इसे पागलों के तरह बाहर दोन रहे थे सर अभी डबल शॉक के लिए रेडी हो जाओ इस रतन राओ के साथ में दूसरा बंदा था ना ओमकार परसाद वो भी हिस्ट्री शीटर है एकदम इस रतन के साथ इसी मडर केस में अंदर था और इस उमकार के अभी तीन हपते पहले ही यह तो हदी हो गए हमें कैसे बताने चला कि हमारे जो दो प्राइम सस्पेक्ट है वो दोनों के दोनों हिस्ट्री शीटर है और मडर केस में अंदर गए अब तो पक्का लग रहा है कि निलेश और वीजे को इन दोनों ने ठीकाने लगा है और कविता का पती देयानांद माल जो 2009 से गाइब है तो यह ऐसा तो नहीं कि उसकी अननाच्रल एक्सिडेंट केस की फाइल बनी हो और असलियत में उसका भी मडर हुआ इस हिमांगी को तोड़ते हैं सार यह कब से खामोश बेड़ी तमाशा देख रही थी इसने एक बार भी मूह नहीं कोला कि इसके पती वि इसने अपने बड़े भाई निलेश को मर्वादियो और अफे बाद में किसी और ने विजय को मर्वादिया ओ असा कुछ नहीं मैडम मैंने सबसे पले विजय और निलेश इन दोनों की दुस्मनी का ट्रेक सबसे पहले घंगाला था तेरा एच्छी तरह से न और अच्छी स सब्सक्राइब करने को तुम नफीसा बोल रही हो जी मैडम नफीसा शेख है मेरा नाम कविता मलगी और कविता मोरे को ढूंड रहे हम तुम्हारी दोस्त वा करती थी ना कविता तो अभी भी दोस्त है मेरी रहती का है कविता सोलापूर में सोलापूर में वहीं की तो है वो जब उसका शोहर दयानंद गायाब हुआ फिर निलेश भी त तुमिया क्राइम ब्रांच में आकर मुझसे मिलो उसके बाद में तुम्हें बताती हुआ पर पहले तुम मुझे कविता का फोन नंबर दे दो पता भी है उसके घर का फोन करने के तो सोचना भी मत इस कविता को एक टीम लो और सीधा सोला पर पहुँचो इसके अड्रस पर उठालो इसका भी तक प्राइट सर में आरके मार पूले स्थाना से बात करता हूं यह ओमकर रहतन जिस मुर्डर केस में अंदर हुए थे उसकेस को स्टेडी करता हूं ओ सकते हैं इन दोनों के बारे में कोई लीड मेले सारे केसिस को अपनी समझ और पकड़ में रखना होग और जो सब कुछ जानकर भी अंजान बने बैठे थे उनकी तो बैंट बजानी है कि इन्फर्मेशन का एक छोटा सा इनका कई डूबे हुए केसिस को बाहर उभार लाया था हमारी तहकीकात के नईया को आगे बढ़ा पाया था पर किनारा अभी बहुत दूर था हमें एक से एक पेचीदा बवंडरों का सामना करना था सोलापूर पहुंचते पहुंचते ये सवाल पूरी टीम के जहन में डुकिया लगा रहा था क्या हम कभीता तक पहुंच पाएंगे या वो भी घाइब हो जाएगे 2017 में हम पिछले कई सालों के कई केसिस को अंजाम देने जा रहे थे कल हम पेश करेंगे इस केस का दूसरा और शेश भाग चैहन करेश करेंगेंगे याओ